प्रदेश में आम आदमी पार्टी ने भाजपा और कांग्रेस को लोकसभा चुनाव में टक्कर देने की पूरी तैयारी कर ली है। एक और जहां भाजपा और कांग्रेस अब तक लोकसभा चुनाव के लिए प्रत्याशियों के नाम तय नहीं कर पाई हैं, वहीं आपने आज भोपाल में प्रत्याशियों की दूसरी सूची भी जारी कर दी है। आपकी दूसरी सूची में पार्टी ने आम आदमी के नाम तय करने की कोशिश की है, जिसमें उज्जैन से अनीता हिंडोलिया, खरगोन से कैलाश अवस्या, जबलपुर से रिटायर्ड वायुसेना कर्नल अब्दुल नसीर हनीफ, मंदसौर से पूर्व निर्दलीय विधायक पारस सकलेचा, मंडला से खुमान सिंह और विदिशा से भागवत सिंह राजपूत के नाम तय किए गए हैं। aap parti के प्रवक्ता अक्षय हुंका ने बताया कि भाजपा और कांग्रेस के लिए आने वाली लोकसभा चुनाव किसी चुनौती से कम नहीं है। aap parti दोनों ही प्रमुख विपक्षी पार्टियों को टक्कर देने के लिए पूरी तरह से तैयार है। वहीं वायुसेना के बाद राजनीति में भाग्य आजमा रहे वायुसेना के रिटायर्ड कर्नल अब्दुल नसीर हनीफ ने कहा कि सेना के कार्यकाल के दौरान उनका सफर और उनके आसपास का माहौल काफी साफ सुथरा था, लेकिन बाहरी दुनिया इससे काफी अलग है। इसके लिए उन्हें पार्टी ने जो मौका दिया है, उससे वे समाज में व्याप्त बुराई को दूर करने की कोशिश करेंगे। अन्ना हजारे के आंदोलन में उनका साथ देने के बाद आम आदमी पार्टी का दामन थामने के सवाल पर उन्होंने कहा कि अन्ना हजारे को राजनीति गंदगी लगती है, लेकिन समाज से दोषों को दूर करने के लिए उस गंदगी में जाना जरूरी है। पूर्व में निर्दलीय विधायक रह चुके पारस सकलेचा ने भी आम आदमी पार्टी का हाथ थाम लिया है। आम आदमी पार्टी के ओर से मंदसौर सीट से लोकसभा चुनाव लड़ने की तैयारी कर रहे पारस सकलेचा ने भाजपा से टक्कर की संभावना जताई है। के लिए कैमरा पर्सन डैनी खान के साथ नेहा यादव की रिपोर्ट।